Hello friends, welcome back to curries tales. आज मैं आप लोगों के लिए रबड़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बहुत आसान है और घर में बना हुआ रबड़ी तो काफ़ी टेस्टी लगता है। अब से आप बाज़ार से रबड़ी लाना भूल जाएंगे जब आप हमारी ये रेसिपी देखेंगे और इसे आप ट्राई करेंगे तो। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। शुरू करने के पहले अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
रबड़ी बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ डेढ़ लीटर फुल क्रीम दूध। इसे उबलने देंगे। ये देखिए दूध उबल गया है। अब क्या करेंगे, गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और फिर बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे। गैस का फ्लेम हमें इतना रखना है जिससे कि दूध जो है उबल के बाहर ना गिरे और ये अंदर ही अंदर उबलता रहे। इससे क्या होगा, बाकी काम भी हम कर लेंगे और साथ के साथ रबड़ी भी बनती रहेगी।
तो इस तरीके से गैस का फ्लेम हमें मीडियम करना है।
या फिर मीडियम फ्लेम पे भी अगर दूध गिरने लगे तो उससे भी फ्लेम हम कम कर देंगे और बीच-बीच में इस तरीके से चम्मच से चलाते रहेंगे। गैस का फ्लेम हमें इतने पे सेट करके रखना है जिससे कि दूध में इस तरीके की उबाल आती रहे। इससे क्या होगा, दूध धीरे-धीरे गाढ़ा होता जाएगा और फिर हमारी रबड़ी बनती रहेगी। इस तरीके से दूध उबलते हुए दूध ऊपर आने लगता है और दूध गिरने का डर होता है। तो इस समय हम क्या करेंगे, चम्मच से दूध बीच बीच में चलाते रहेंगे और फिर इसे हिलाते रहेंगे जिससे कि दूध गिरेगा नहीं और दूध गाढ़ा भी होता जाएगा। हालांकि जब इस तरीके से दूध हम गाढ़ा करेंगे तो इसमें हमें टाइम ज़्यादा लगता है, लेकिन इस बीच हम और भी कई सारे काम कर सकते हैं। सब्जी काट सकते हैं, सब्जी बना सकते हैं, कपड़े धो सकते हैं। इस बीच हम और सारे बहुत सारे काम कर सकते हैं। ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि इस बीच हमें क्या करना है। बस इतना ध्यान रखना है कि दूध जो है वो जले नहीं और गिरे नहीं। बस बीच-बीच में हमें इसे चलाते रहना है। और अगर आपको रबड़ी जल्दी बनानी हो तो आप इसे फुल फ्लेम पर लगातार चलाते हुए रबड़ी बना सकते हैं। लगभग एक घंटे हो गए हैं। आप देखेंगे कि दूध पहले से गाढ़ा हो गया है और ये लगभग एक चौथाई दूध जल चुका है। इसे हमें और गाढ़ा करना है और इस तरीके से उबालते हुए ही हम दूध गाढ़ा करेंगे। और जब भी बर्तन के चारों ओर दूध हल्का सा चिपकेगा तो इसे हम इस तरीके से चम्मच से निकालते जाएंगे। यहाँ मुझे आपसे एक बात और शेयर करनी है कि अभी जो हम रबड़ी बना रहे हैं वो लो फ्लेम पे बना रहे हैं या फिर मीडियम फ्लेम पे। तो इससे क्या होगा, लो फ्लेम पे रबड़ी बनाने से कलर जो है रबड़ी का वो हल्का सा ब्राउनिश होता है, लेकिन जब हम फुल फ्लेम पे रबड़ी बनाते हैं तो उसका कलर जो है वाइटिश होता है, लेकिन इसके टेस्ट में कोई भी डिफरेंस नहीं आता है। अगर आपको कलर बिल्कुल वाइट चाहिए रबड़ी का तो आपको फुल फ्लेम पे ही रबड़ी बनाना है और लगातार इसे चलाते रहना है।
लगभग दो घंटे हो गए हैं और रबड़ी भी पूरी तरह से बन गया है। बिल्कुल इस तरीके का जब हो जाए दूध गाढ़ा तो हम जो है गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। चूँकि अभी गर्म है इसलिए ये रबड़ी जो है पतला लग रहा है दिखने में, लेकिन जब ये ठंडी होगी और जब इसे हम फ्रीज में रखेंगे तो ये बिल्कुल रबड़ी के टेक्सचर में आ जाएगा। तो बस जब इस तरीके का हो जाएगा तो गैस का फ्लेम हमें ऑफ कर देना है और इसे पूरी तरह से ठंडा होने देना है। लगभग एक घंटे हो गए हैं, रबड़ी पूरी तरह से ठंडी हो गई है और ये देखिए ठंडी हो जाने के बाद छाली भी इसके ऊपर अच्छे से बैठ गया है। तो इसे अच्छे से मिला लेंगे और फिर इसमें डालेंगे लगभग ढाई से तीन चम्मच चीनी। चीनी हमें इसमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि जब दूध गाढ़ा होता है तो ये थोड़ा मीठा हो जाता है, या फिर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे लगभग एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि रबड़ी जो है पूरी तरह से ठंडी हो जाए और ये बहुत अच्छे से गाढ़ी हो जाए। लगभग एक घंटे हो गए हैं। अब रबड़ी को हमने फ्रिज से निकाल लिया है। ये देखिए रबड़ी कितनी अच्छे से गाढ़ी हो गई है और इसका टेक्सचर भी बहुत अच्छा आ गया है। बिल्कुल रबड़ी की जैसी होती है। या फिर इसे आपको और ज़्यादा गाढ़ा करना है तो दूध जब हम गाढ़ा कर रहे होते हैं गैस पर, उसे उसे आपको थोड़ी देर और दूध को चलाना है तो रबड़ी जो है और ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी।
अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच हरी इलायची का पाउडर और डालेंगे थोड़े से केसर के धागे और थोड़ा सा कटा हुआ पिस्ता। इन तीनों को डालकर अच्छे से मिला लेंगे और अब इसे एक बोल में निकाल लेंगे।
अब इसके ऊपर थोड़ा सा केसर का धागा डाल देंगे इस तरीके से और फिर थोड़े से कटे हुए पिस्ता के साथ डेकोरेट कर देंगे।
ये रबड़ी बनके बिल्कुल रेडी है। अब आप इसे सर्व कर सकते हैं।
तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या फिर अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.